हिमाचल प्रदेश भाजपा में लगातार भाजपाई कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं और देश का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बन गया है, जहां कांग्रेस को भाजपाई मजबूती दे रहे हैं। पूरे देश में भाजपा कांग्रेस को कमजोर कर रही है, लेकिन पहाड़ की राजनीति भाजपा को परेशान करने लगी है। हालांकि अभी भाजपा ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं, लेकिन इसके बीच भाजपा के दो प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं। वहीं आम आदमी पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस में पिछले कल शामिल हुए। अब अगर आगे की बात करें तो भाजपा के मौजूदा मंत्री और विधायक के साथ पूर्व मंत्री और विधायक की चर्चा भी लगातार जारी है और माना जा रहा है कि कांग्रेस ने इनको हरी झंडी भी दिखा दी है। ऐसे में अब समय का इंतजार है। मिली जानकारी के अनुसार जयराम ठाकुर को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि उनके करीबी चेहरों में से कुछ नाम भी इस सूची में है। कुछ बड़े नाम जो मंडी में लगातार सक्रिय रहे हैं। ऐसे में अगर कुछ पार्टी छोड़कर जाएंगे तो कहीं ना कहीं जयराम ठाकुर के नेतृत्व को चुनौती भी रहेगी। हालांकि भाजपा की बात करें तो भाजपा के प्रमुख नाम भी लगातार संपर्क में है और रोकने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं कांग्रेस ने पंडित खीमीराम के आने के बाद रफ्तार पकड़ी हुई है। इन सब के बीच में वीरभद्र परिवार एक बार फिर भाजपा के निशाने पर है और भाजपा के ऑफिशियल पेज पर लगातार उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। पहले स्कूटर पर सेब तो अब हेलीकॉप्टर में दिल्ली में पेशी भुगतने कौन गया जैसे सवाल लगातार भाजपा पूछ रही है और इसे बड़े इशारे के रूप में देखा जा रहा है। इन सब के बीच में प्रदेश में राजनीतिक माहौल गरमाया हुआ है और आने वाले कुछ दिनों में कुछ और नाम भी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। भाजपा के मंत्री, विधायक, पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक पर निगाहें लगातार बनी हैं। वहीं कुछ आजाद चुनाव की तैयारी कर रहे नेता विशेष रूप से कांगड़ा, ऊना, हमीरपुर, सोलन और मंडी जिला से भी कांग्रेस में आने की तैयारी में है। वहीं भाजपा लगातार दावे कर रही है कि बड़ी संख्या में कांग्रेस से भाजपा में लोग शामिल हो रहे हैं। अगस्त तक भाजपा की राजनीतिक बिसात स्पष्ट हो जाएगी। आनंद शर्मा अगर भाजपा में जाते हैं तो उनके साथ जुड़े तीन विधायक क्या भाजपा में जाएंगे, ये बड़ा सवाल है। हालांकि भाजपा की राजनीति को देखा जाए तो कुछ विधानसभा क्षेत्र ऐसे हो गए हैं जहां अभी भी राजनीतिक विराम लगा हुआ है और नेता कौन होगा इसको लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं है। लेकिन फिलहाल कांग्रेस भाजपा को हिमाचल में चुनौती दे रही है और कांग्रेसी भी उत्तराखंड और पंजाब जैसी स्थिति हिमाचल में ना हो जाए इसके लिए तैयारी करती नजर आ रही है।